नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AR Kumar पे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों pakistan के अंदर 3 CRORE बच्चे जो हैं school का मुंह नहीं देखा है अभी तक। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो चौबीस पच्चीस पच्चीस के करीब, चौबीस या पच्चीस के करीब वहाँ की टोटल जनसंख्या है pakistan की, जिसमें से तीन CRORE, 3 CRORE बहुत बड़ा एक फिगर होता है, बहुत ही बड़ा फिगर होता है 3 CRORE। 3 CRORE जो बच्चे हैं school का मुंह तक नहीं देखे हैं, 3 CRORE बच्चे school नहीं जाते हैं pakistan के अंदर। अंदाज़ा लगा सकते हैं कि pakistan की education पॉलिसी क्या है। यानी कि pakistan के पास पैसा ही नहीं है कि उनको school भेजे, गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं है कि उनको बच्चों को सरकारी स्कूलों में भेजे। अंदाज़ा लगा सकते हैं आप कि 3 CRORE कितना बड़ा फिगर है ये। पच्चीस, चौबीस, पच्चीस करोड़ों की जनसंख्या है pakistan की टोटल, उसमें से 3 CRORE बच्चे school का मुंह तक नहीं देखे हैं। और दोस्तों मैं तो हैरान होता हूं कि pakistan का जो education पॉलिसी है, पाकिस्तानी ये बोलते हैं कि जिसको pakistan के अंदर नाम लिखना आता है उसको एजुकेटेड माना जाता है। खाली नाम लिखना जानता है तो उसको एजुकेटेड माना जाता है। हैरानी होती है, 50% जो पाकिस्तानी हैं, 50% खाली नाम लिखना जानते हैं और pakistan सरकार उसको भी एजुकेटेड मानती है। ये है डाटा उनका। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी जाहलियत की क्या हालत है, क्या सोच है इनकी। जो school जा ही नहीं सकता है, खाली नाम लिखना जानता है, उनको एजुकेटेड मानते हैं पाकिस्तानी। ये पॉलिसी है, education की पॉलिसी pakistan का ये है कि जो pakistan के अंदर जो खाली अपना नाम लिखना जानता है वो भी एजुकेटेड है। तो इसीलिए बेड़ा गर्क हो रखा है, इसलिए पाकिस्तानी दूसरे देशों में जाके भीख मांगते हैं, उनको लातें खानी पड़ती है, क्योंकि इनको तमीज़ तो सीखे नहीं है, ना school जाएंगे ना तमीज़ सीखेंगे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये भुखमरी की तरफ देश नहीं जाएगा इनका तो कहाँ जाएगा। pakistan तो मैं तो हैरान हो रहा हूँ यार, मैं हैरान हो रहा हूँ कि pakistangovt जो है उनके पास बच्चों को school भेजने के लिए कोई पॉलिसी ही नहीं है। 3 CRORE बच्चे school ही नहीं, school के मुंह ही नहीं देखा है उन्होंने। और यही 3 CRORE बच्चे 8 से 10 सालों के अंदर बड़े हो जाएंगे, एडल्ट हो जाएंगे, ये कहीं लेबर का काम करेंगे, कहीं चोरी करेंगे, कोई भीख मांगेगा, कोई टेररिस्ट बनेगा, कोई किसी का मर्डर करेगा, यही काम करेंगे ये, क्योंकि उनको शिक्षा नहीं मिल रही है। इनको सही रास्ते पे ले जाने के लिए कोई स्कूलों का व्यवस्था नहीं है। यदि इनको स्कूलों के अंदर भेजा जाता तो ये बच्चे वहाँ पे एजुकेश education लेते, education लेने के बाद सही गलत का फैसला करते और वो अपना भविष्य चुनते कि मुझे क्या करना है, आगे क्या बनना है। लेकिन pakistan के पास ना तो कोई विजन है। जब से pakistan बना है तब से pakistan का कोई विजन नहीं था, मजहब था विजन, मजहब। और वही विजन आज भी है पाकिस्तानियों का कि मजहब। किसी भी पाकिस्तानी से पूछ लो तो मजहब फर्स्ट है, इस्लाम फर्स्ट है। लेकिन इन जाहिलों को कौन बताएगा कि मजहब से पेट नहीं भरता है, मजहब से दुनिया नहीं चल रहा है। दुनिया चल रहा है तो education से, तालीम से। यदि तुम एजुकेटेड नहीं होगे तो तुम एक तरह से जंगली जीवन जियोगे, तुम मर्डर करोगे, जेब काटोगे, रेप करोगे, टेररिस्ट बनोगे, भीख मांगोगे, तो ये सब तुम काम करोगे। और उससे क्या होगा? पूरा देश बदनाम होगा। और पाकिस्तानी आज वही कर रहे हैं पूरे दुनिया के अंदर, भीख मांग रहे हैं दूसरे देशों में जाकर। यहाँ तक कि पाकिस्तानी दूसरे देशों में काम करने जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, वो सब भीख मांगते हैं। पाकिस्तानी जो लड़कियां हैं वो भीख मांग रही हैं दूसरे देशों में जाकर। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब ये education ही नहीं मिल रहा है इनको, school के मुंह नहीं तक देख रहे हैं पाकिस्तानी बच्चे, तो आगे जाके करेंगे क्या? क्या करेंगे? यही करेंगे, भीख मांगेंगे, कोई कोई जेब काटेगा, कोई किसी का मर्डर कर देगा पैसों के लिए, कोई किसी को गोली मार देगा, कोई टेररिस्ट बन जाएगा। रोटी के लिए, रोटी के लिए गोली मारेंगे ये आने वाले समय में ये बच्चे, क्योंकि जो आने वाले जो समय है ना, इतना आसान नहीं है किसी के लिए भी। जो एजुकेटेड है उसके लिए भी आसान नहीं है आने वाला समय, जिस तरीके से समय चेंज हो रहा है। लेकिन ये पाकिस्तानी ऐसा देश है, pakistan के लोग ऐसे मतलब जंगल में बैठे हुए हैं, ऐसे जंगल में बैठे हुए हैं, इनको होश ही नहीं कि दुनिया कहाँ जा रही है। education तक नहीं है इन पाकिस्तानियों के पास। सोचो, गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट इनको बिल्कुल लूट चुका है गवर्नमेंट। ये आर्मी के बूट के नीचे रहने वाले पाकिस्तानी खाली इस्लाम का नाम लेंगे और आर्मी के बूट के नीचे ही जिएंगे और उन्हीं की बूट के नीचे पाकिस्तानी मर जाएंगे। गैरत नहीं है इन पाकिस्तानियों में कि उठ जाएं, रोडों पे आ जाएं, अपने हक की बात करें। बताओ, school तक नहीं मिल रहा है बच्चों को, वो बच्चे क्या सीखेंगे? वो टेररिस्ट नहीं बनेंगे, वो चोर नहीं बनेंगे, वो डाकू नहीं बनेंगे, वो भीख नहीं मांगेंगे, वो रेप नहीं करेंगे, वो किसी को जान से नहीं मारेंगे, तो क्या करेंगे? क्या सीखेंगे वो? कौन सा काम करेंगे आने वाले समय में?
तो pakistan का जो फ्यूचर है बहुत ही डार्क है, क्योंकि किसी भी देश का जो फ्यूचर होता है बच्चे होते हैं, नौजवान होते हैं। बच्चे ही जाकर आगे देश को लीड करते हैं, आगे देश को लेकर जाते हैं। जब किसी देश के बच्चे ही स्कूल से दूर हैं तो वो देश आगे कैसे बढ़ेगा, वो देश कैसे तरक्की करेगा, वो देश इस दुनिया के साथ कैसे कदम से कदम मिला के चल सकता है, जो बच्चे स्कूल के मुंह तक नहीं देख रहे हैं। तो पाकिस्तानियों, मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि तुम्हारा जो फ्यूचर है बहुत डार्क साइड है और जो अभी तुम फेस कर रहे हो वो कुछ भी नहीं है। आने वाले समय में देख लेना कि तुम्हारी जाहलियत का क्या रिजल्ट निकलेगा, और वो ऐसा रिजल्ट निकलेगा ना, तुमने सोचा भी नहीं होगा, पाकिस्तानी सोचा भी नहीं है कि तुम अपने बच्चों को स्कूलों से दूर रखे हो और खाली इस्लाम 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 करे जा रहे हो। तो ये इस्लाम ही तुम्हारा एक दिन दुश्मन बन जाएगा और तुम सब नष्ट हो जाओगे, क्योंकि education नहीं लोगे ना तो तुम्हारा सर्वाइवल नहीं है इस दुनिया में। education जब तक नहीं है तो education के बिना दुनिया बिल्कुल भी नहीं चल सकता है। तुम नहीं सरवाइव कर सकते हो इस दुनिया में, क्योंकि आज के समय में एक एजुकेटेड बंदा भी, एक एजुकेटेड इंसान भी वो सरवाइव कर रहा है पैसे के लिए, जॉब के लिए। तो तुम तो अनपढ़ हो, जाहिल हो, स्कूल के मुंह तक नहीं देखे हो, तो कैसे सरवाइव करोगे इस दुनिया में? मैं हैरान हूं कि पाकिस्तानी लोग हैं जो किस दुनिया में जी रहे हैं, बच्चों को स्कूल तक नहीं भेज रहे हैं ये, वो भी फिगर है 3 crore.